Hi friends, कैसे आप लोग? जॉब्स एंड करियर में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो मैं इस चैनल में नया नया जॉब ले आता हूँ, तो आज भी एक नया जॉब लेके आया हूँ। तो देखते हैं आज का जॉब डिटेल्स क्या है, पूरा जानेंगे। तो शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको शेयर भी कर दीजिए। तो देखिए, आज का जो जॉब है <clears throat> वो है बिहार का पी बी एस सी, मतलब बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का। ठीक है, बहुत सारे पोस्ट हैं, देखिए पूरा डिटेल्स जानेंगे। टोटल पोस्ट है सेवन हंड्रेड थर्टी वन पोस्ट। तो इस पोस्ट के लिए क्या क्या क्राइटेरिया है, क्या क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए और एक्सपीरियंस चाहिए कि नहीं चाहिए, ये पूरा डिटेल्स हम डिस्कस करेंगे इस पूरा वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक जरूर रहिए और पूरा वीडियो देखते रहिए। तो देखिए, इस जॉब का जो लोकेशन है <clears throat> वो बिहार में है। मतलब बिहार में आपको जॉब के लिए अप्लाई अप्लाई करना पड़ेगा और जॉब भी आपको बिहार में मिलेगा। तो टोटल पोस्ट मैं पहले ही बता चुका हूँ, सेवन हंड्रेड थर्टी वन post है और इसका स्टार्टिंग डेट है twenty eight September twenty twenty में और इसका एप्लीकेशन का लास्ट डेट है ट्वेंटी अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी में। इसका जो एग्ज़ाम सॉरी इसका जो अप्लाइंग का जो फीस है वो आपको बीस तारीख को पेमेंट करना है, बीस तारीख से पहले। और लास्ट डेट जो है हार्ड कॉपी प्रिंट आउट का वो ट्वेंटी सितंबर का है। देखिए, यहाँ पे एडमिट और एग्ज़ाम डेट अभी तक डेट मेंशन नहीं किया है, तो जब एडमिट और एग्ज़ाम डेट आएंगे तो मैं मेरे इस वेबसाइट में ज़रूर आपको डिस्कस करूँगा। तो देखिए, सैलरी अभी तक मैंडेटरी नहीं है, कितना सैलरी देंगे वो as per rules wise salary होगा। तो आप एक्स फ्रेशर्स हो और एक्सपर्ट हो, दोनों ही हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, फुल टाइम जॉब है और ये जॉब परमानेंट भी है और जॉब का लोकेशन मैं पहले ही बता चुका हूँ, बिहार बिहार में जॉब लोकेशन होगा। और जो एप्लीकेशन फ़ीस है, मतलब आपको जो अप्लाई कर, करने के जो फीस देना पड़ेगा वो देखिए, जनरल और ओ बी सी के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ और S C S T physical handicap female W E W S तो इसके लिए आप वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देना पड़ेगा, ठीक है। तो पेमेंट आप online online form fill up होगा तो पेमेंट आपको ऑनलाइन पेमेंट ही करना पड़ेगा, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से। आप ई चालान भी डाउनलोड कर सकते हैं, मतलब बैंकिंग चालान भी आप डाउनलोड करके बैंक में सबमिट कर सकते हैं। तो उसके बाद देखिए एज जो एज लिमिट जो है, मतलब एज लिमिट कौन सा है, एज लिमिट जो है वो फर्स्ट अक्टूबर है। फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी में आपका एज थर्टी सेवन ईयर्स होना चाहिए। और मैक्सिमम फीमेल के लिए फोर्टी इयर्स, मतलब मेल के लिए थर्टी सेवन ईयर्स और फीमेल के लिए फोर्टी ईयर्स। और एस सी एस टी के लिए तो एज रिलैक्सेशन रहेगा ही, तो फाइव इयर्स एक एज रिलैक्सेशन रहेगा। तो देखिए वैकेंसी डिटेल्स जो है पूरा डिटेल्स मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा। देखिए तो एक हाँ, आप जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी है <clears throat> यहाँ पे देखिए बहुत सारे पोस्ट है और पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है, कौन सा पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है, कितना पोस्ट है, आप पूरा पूरा यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है। आप पूरा डिटेल्स देख सकते हैं मेरे वेबसाइट में जाकर, और इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो सबसे बड़ी बात है, आप ग्रेजुएशन है, मतलब आप बैचलर डिग्री कंप्लीट कर कर लिया हो तो आप ज़रूर अप्लाई कर कर पाएंगे। कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप पास आउट हो तो आप अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे फिजिकल फिटनेस का और फिजिकल डिटेल्स का कुछ ज़रूर ज़रूर कुछ मैंडेटरी है, जस्ट फॉर पुलिस डिपार्टमेंट, मतलब आपको पुलिस डिपार्टमेंट का जो पोस्ट है उसके लिए ये फिजिकल डिटेल्स चाहिए, फिजिकल स्टेटमेंट चाहिए। वो देखिए हाइट आपका पाँच फीट पाँच इंच होना चाहिए मैक्सिमम, सॉरी मिनिमम, और मैक्सिमम जितना भी हो चलेगा। और चेस्ट का जो मैक्स मिनिमम थिकनेस है वो थर्टी टू इंच है। तो ये दोनों मैंडेटरी है आ, पुलिस डिपार्टमेंट के लिए, और अदरवाइज अदर्स डिपार्टमेंट के लिए कोई फिजिकल डिटेल्स नहीं चाहिए। और देखिए यहाँ पे how to apply, मतलब आप अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए candidate can be apply through link provide below और they can also apply through official website, मतलब आप ऑफिशियल वेबसाइट से जा, जा सकते हैं। और मेरा जो नीचे में यहाँ पे देखिए मैं लिंक लिंक दिया हूँ, मैं पूरा दिखाऊंगा आपको। तो इस लिंक में जाकर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है, मतलब फोटो और सिग्नेचर चाहिए, और आपका कास्ट हो तो कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, और आप पी डब्ल्यू डी है तो P W certificate, P W D certificate चाहिए अप्लाई करने के लिए। और देखिए ये था पूरा डिटेल्स। और आप एक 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 चीज़ में यहाँ पे बता देता हूँ, एग्ज़ाम जो प्रोसेस होगा वो आपका देखिए प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम होगा, उसके बाद मेन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। इस तीनों में पास आउट हो गए तो आप जॉब आपको जॉब मिलेगा, ठीक है। तो इसका सिलेबस आप गूगल में जाकर सर्च कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर सिलेबस जरूर मिलेगा आपको। अब अब मैं दिखा रहा हूँ कि कैसे आप अप्लाई करेंगे। तो बहुत सारे आ, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होता जो कैसे अप्लाई करते हैं, तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कैसे अप्लाई कर सकते हैं, आप खुद ही कर सकते हैं, दूसरों की हेल्प नहीं लेके। तो देखिए पहले जाके आप अप्लाई फॉर्म में अप्लाई फॉर्म में आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो इस रजिस्ट्रेशन ऑप्शन में जाइए। यहाँ पे देखिए जब रजिस्ट्रेशन ऑप्शन में जाएंगे तो इस वेबसाइट ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इस वेबसाइट में जाके आप आपको करना क्या है, यहाँ पे पूरा फॉर्म आपको फिलअप करना है। जो स्टार मार्क है वो रेड कलर का जो स्टार मार्क है उसको आप फिलअप ज़रूर करिए, और मैंडेटरी नहीं है वो आधार फिलअप फिलअप करे और ना करे। मगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका नाम है फर्स्ट नेम, मतलब आप फर्स्ट नाम दे देंगे, और दूस, दूसरा बात है जब आपका मिडिल नेम वो आप नहीं नहीं है तो नहीं दीजिए, और है तो आप ज़रूर दीजिए, और लास्ट नेम आपका सर नेम क्या है वो भी दे दीजिए। मतलब यहाँ पे आप अब बता दें कि स्टार मार्क नहीं है तो हम क्यों यहाँ पे एंट्री करें, तो मैं बता देता हूँ आपका नाम पूरा तो एंट्री करना ही पड़ेगा, तो इसलिए इसको ज़रूर फिलअप करें। उसके बाद देखिए आपका फादर्स नेम दीजिए, और आप फीमेल है तो आपका हस्बैंड है है तो तो आप आपका हस्बैंड के नाम भी दे सकते हैं। तो मदर्स नेम दे दीजिए, और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मेंशन कर दीजिए, और आप मैरिड है और अनमैरिड है तो आदर्श है तो आप अप्लाई यहाँ पे टिक कर दीजिए। और जेंडर भी देखिए आप फीमेल मेल और अदर्स कैटेगरी के है तो आप यहाँ पे चेक बॉक्स में क्लिक कर दीजिए, और आधार नंबर दे दीजिए आपका। और यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है आधार नंबर, आप दे भी सकते हैं नहीं नहीं भी दे सकते हैं। तो मैं बताऊंगा आपका आधार नंबर है तो ज़रूर दीजिए, और आपका सिटीजन कौन सा है वो भी दे दीजिए, और आपका रिसेंट परमानेंट एड्रेस कौन सा है, बिहार में है कि अदर स्टेट में है, तो आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे बिहार में है तो येस कर दीजिए और अदर स्टेट में है तो आप नो कर दीजिए। कोई भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा देखिए, पूरा पर पूरा डिटेल्स आप पढ़ लीजिए, इजी प्रोसेस है, पूरा फिलअप कर लीजिए। यहाँ पे एड्रेस में जाइए, एड्रेस में आप कौन सा एड्रेस आपका है वो पूरा एड्रेस आप दे सकते हैं। और आपका एक कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस मतलब परमानेंट एड्रेस और ये दूसरा वाला जो है प्रेजेंट एड्रेस, मतलब दोनों सेम है तो आप सेम कर दीजिए और दोनों अलग है तो आप अलग अलग टाइप कर दीजिए। और उसके बाद देखिए पूरा डिटेल्स आपका जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो आप टिक कर दीजिए और आप ये आपका ईमेल दे दीजिए। और ईमेल में आप ईमेल देने के बाद आपको get email get email code मतलब ईमेल यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक कोड जाएगा ईमेल में, वो यहाँ पे आपको टाइप करना है। और फ़ोन फ़ोन के नंबर में भी आप यहाँ पे देकर और गेट ओ टी पी जनरेट कर सकते हैं और ओ टी पी जो आएगा वो यहाँ पे दे के आप कैप्चर कोड मतलब यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो वो जो कैपिटल में है स्मॉल में है पूरा जैसा है वैसा ही यहाँ पे टाइप करके आप सबमिट कर दीजिए। इस तरीके से आपका पूरा फॉर्म फिलअप कंप्लीट हो जाएगा। तो दू, दूसरा बात यह है कि इसको कंप्लीट करने के बाद दूसरा जो पेज आएगा वो है आपका फोटो एंड सिग्नेचर का। तो फोटो एंड सिग्नेचर और अदर डॉक्यूमेंट्स मतलब आपका एस सी है, अब एस सी एस टी है तो उसका सर्टिफिकेट की डिटेल्स भी यहाँ पे स्कैन करके आपको देना पड़ेगा, तो उसको दे दीजिए। और उसके बाद आपका जो थर्ड प्रोसेस है पेमेंट प्रोसेस, मतलब आप पेमेंट कर दीजिए। पेमेंट आप नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, आप चालान भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो तो नेट बैंकिंग करने से आपको आ, जल्द से जल्द हो जाएगा। तो चालान पे प्रिंट आउट करके आपको बैंक में जाना है और बैंक से आप जितने जल्दी है आपको फिलअप करके आना है, ठीक है। तो इसी इसी तरीके से आपको पूरा डिटेल्स फिलअप करना है। तो इसी के तरीके से आप फिलअप करके जो फाइनल सबमिट होगा उसके बाद एक प्रिंट प्रिंट आउट आपका दिया जाएगा, तो वो प्रिंट आउट आप कर सकते हैं और वो डाउनलोड करके आप आप मेल भी करके आपको रख रख सकते हैं, ठीक है। तो जब एडमिट आएगा तो वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, उस रजिस्ट्रेशन नंबर से आपका एडमिट डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था आज का पोस्ट और ये था आज का आ, पोस्ट का प्रोसेस, कैसे आप फिलअप करेंगे। तो I hope इस वीडियो आप सभी को अच्छा लगा हो, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें और शेयर करें दोस्तों के साथ। तो इसी के तरीके से मैं फिर से एक नया जॉब लेके आऊँगा। तो आप इस जॉब के लिए, नया जॉब के लिए वेट करिए। तब तक के लिए अच्छे से रहिए। धन्यवाद।